हम सबको अना बगवान नेका अद्बूत जीवन दिया है ताकि हमें जीवन को जी सके और अपने सपनों को अना साकार कर सके और यूँ ही आगे बढ़ते वे आगे चल सके अब दोस्तो सवाल यह उड़ता है कि आगर हमारे पास इतनी बड़ी सकती है फिर भी हम अपना जीवन तरीके से ही क्यों जीते हैं यह हमारे साथ अद्बूत क्यों नहीं है एकदम से सोगडबाला क्यों नहीं है आपको सुप और दुख दोनों चीजों को देगे जाता है अब आप क्या करते हो ना कि जो चुनने का विकल्प होता ना आप उनी नेगेटिव थिंकिंग को चुनोगे उनी चीजों को सोचते रह जाओगे जो आपके साथ बुरा या कुछ भी हुआ है ना बस उनी चीजों को आप सोचते रहोगे तो अगर आप अपने चुनने के विक के से करें आप अना एक नियम पक्का कर लो रूल बना लो अपने लाइब का क्यार मैं ना हर दिन की सुरुआत इस तरीके से करूंगा कि आद जो कुछ भी होगा ना मैं उसके बारे में बिल्कुल भी नहीं सोचूंगा उसका कोई भी परिणाम हो कोई रिजल्ट निकले मैं उ तो आप चोटी-चोटी तेसे दो गंटे तीन गंटे एक एक गंटे के करके देख सकते हो फॉर्मला यूज कर सकते हो अपनी लाइब में तो स्वागत दोस्तों आपके अपने चैनल जीनेस मैं मोटिवेशन में वीडियो को लाश तक जुरू देखना और अगर आप चैनल अगर आप मेहनत करोगे ना तो आप सपलो नहीं तो आप करते हैं मेहनत अलग अलग डायरेक्शन में कुछ नहीं होने वाला आप अना सुबह उठने के बाद यह पांच मिनट और सोने वाली आदत है ना कि थोड़ा सा और रिलक्स ले लिया जाए इसको तो बिलकुल ही छो जाते हैं अपने आप रास्ते कुलते जाएंगे अपने आप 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 आगे बढ़ते जाओगे मुझे जिंदगी का तजूर्व है ना दोस्तों बिलकुल भी नहीं है लेकिन फिर भी इतना थोड़ा मोड़ा मतलब हो जाता है कि यार ना छोटा आदमी है ना बले से बाते किसी भी करें लेकिन काम आई जाता है बड़े आदमी की बाते आना बस चलती रहेगी जैसे दिंग आगने का काम आना वहीं से स्टार्ट होता है और वो एंड टाइम पर आना आपको दोका देगा ये फैक्टा दोस्तों तो बस इतना ही दोस्तों मिलते है नेक्स्ट सबस्क्राइसें ले वे घोथ